भोजपुरी कलाकारों में आज सुपरस्टार कहलाने की लड़ाई चलती रहती है। सब एक दूसरे को नीचा दिखाकर यह साबित करने पर तुले रहते हैं कि कौन किससे कितना बड़ा स्टार है। कोई खुद को ट्रेंडिंग स्टार कहता है, कोई खुद को पावर स्टार कहता है, किसी के फैन किसी को हिट मशीन बुलाते हैं, किसी को ग्लोबल स्टार बुलाते हैं, जबकि असलियत में यह सारी बातें बस सोशल मीडिया तक सिमट के रह जाती है। जब जमीनी हकीकत की बात आती है तो सारा स्टारडम गुब्बारा की तरह फुस हो जाता है, इनकी हवा निकल जाती है। लेकिन भोजपुरी में कोई असल सुपरस्टार था जिसको देखने के लिए लोग सामने पड़ा खाना छोड़कर दौड़ पड़ते थे। उसे देखने के लिए लोग सामने गड्ढा है, नदी है, नाला है, कुछ नहीं समझते थे। उसे देखने के चक्कर में कई लोग कुएं में गिर गए थे। वो भोजपुरी के सुपरस्टार थे जिनको गलत बताने वाले, बुराई करने वाले खोजने से भी नहीं मिलते थे। और जब उनके स्टारडम की बात आती थी तो सब एक सुर में उनका गुणगान करने लगते थे। आज भी उस महान कलाकार को इतना ही इज्जत दिया जाता है। उनके मृत्यु के पाँच दशक बाद भी उन्हें भोजपुरी का सबसे बड़ा स्टार माना जाता है। दो दिन पहले उनकी जयंती थी और इतने में आप समझ गए होंगे कि वो असली सुपरस्टार कौन है। उनका नाम है Bhikhari Thakur. जहां आज के कलाकार एक दूसरे के फैंस से गाली सुनते हैं, किसी के जाति को टारगेट करके गाना गाते हैं, किसी के लड़की को टारगेट करके गाना गाते हैं, किसी के बहन बेटी का नाम लेकर गाना गाते हैं। इन कलाकारों के कारण एक भाषा को गलत दृष्टि से देखा जाता है, पूरी भाषा को अश्लील बता दिया जाता है। तो वहीं Bhikhari Thakur जी थे जिन्हें भोजपुरी का शेक्सपियर कहा जाता था। वो शेक्सपियर जो साहित्य के क्षेत्र में पूरे विश्व में बड़ा नाम है, उनसे Bhikhari Thakur की तुलना की जाती है। शेक्सपियर कितने बड़े नाम है, कितने महान है, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम सब उनके बारे में किताबों में पढ़ते आए हैं। और उस शेक्सपियर के बराबर भोजपुरी के कलाकार को समझना कितनी बड़ी बात है, आप खुद सोच समझ सकते हैं, खुद चिंतन कर सकते हैं। Bhikhari Thakur जी और उनके स्टारडम के बारे में वीडियो में आगे विस्तार से बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। सैया गईले कलकतवा ए सजनी, गोड़वा में जूता नइखे हथवा में छतवा ए सजनी, सैया कैसे चली है रहतवा ए सजनी। इस गीत की एक एक लाइन में कितना कुछ छुपा हुआ है। इसमें एक औरत का दर्द है जो अपने पति से प्रेम करती है और पति को होने वाले कष्ट के लिए चिंतित है। यह गीत तत्कालीन समय में गरीब परिवारों की आर्थिक स्थिति की जानकारी दे रहा है, पूरे समाज की आर्थिक स्थिति को दर्शा रहा है कि कैसे अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए, अपने परिवार का पेट पालने के लिए लोगों को अपना घर छोड़कर प्रवासी बनना पड़ता था। Bhikhari Thakur जी इस गीत के रचयिता है। Bhikhari Thakur कई प्रतिभाओं के धनी यानी मल्टी टैलेंटेड आदमी थे। उनके टैलेंट की बात करें तो ऐसे लोग सदियों में एक बार आते हैं। वो भोजपुरी के नाटककार, गीतकार, अभिनेता, लोक नर्तक, लोक गायक सब थे और अपनी कला का उन्होंने लोगों के मनोरंजन के साथ साथ सामाजिक संदेश देने में भी उपयोग किया। इस कारण उन्हें अपने समय का प्रसिद्ध एवं प्रभावी सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी गिना जाता है।
एक तरफ जहां आज के कलाकार अपने स्ट्रगल की बात को सोशल मीडिया पर बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं, अपने स्ट्रगल की बात करके रोने लगते हैं, लोगों की सहानुभूति बटोरते हैं, जबकि Bhikhari Thakur ने अपनी कला से अपने दैनिक जीवन को कभी जोड़ा ही नहीं। वो बिहार के सारण जिले के कुतुबपुर दियारा गांव के नाई परिवार में जन्मे थे। उनका सारा परिवार अपने जातिगत व्यवसाय से जुड़ा हुआ था। जातिगत व्यवसाय का मतलब जैसा आप गांव में देखते हैं कि नाई जिन्हें हजाम भी कहा जाता है, उनका काम बाल काटना, हजामत बनाना, विवाहों में चिट्ठी पत्री जिसको न्योता कहा जाता है उसे पहुंचाना, जन्म मरण अन्य अनुष्ठानों में संस्कारों में लोगों के यहाँ कार्य करना होता है। Bhikhari Thakur भी यही करते थे, लेकिन उन्हें कभी अपने स्ट्रगल और दुख की कहानी किसी को सुनाने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि वह सिर्फ अपनी जाति की नहीं सोचते थे, वो पूरे समाज की फिक्र करते थे और जो भी कहते थे वो पूरे समाज के लिए कहते थे। उन्होंने 1917 में नाच मंडली की स्थापना की। नाच विधा के परंपरागत रूप स्वरूप में बिना परिवर्तन किए उन्हें ढेरों नाटकों, प्रसंगों और गीतों को लिखा। वहीं आज के कलाकार और गीत पारंपरिक विधाओं के साथ बस छेड़छाड़ करना जानते हैं, उन्हें बर्बाद करते हैं। Bhikhari Thakur ने तत्कालीन सामाजिक विषयों पर नाटक लिखे, मंच पर परफॉर्म किए। Bhikhari Thakur ने भोजपुरी भाषा में सबसे पहले बिरहा बहार नाटक रचा। यह एक विवाह में उन्होंने पहली प्रस्तुति दी इसकी। बाद में यह नाटक विदेशिया के नाम से सर्वाधिक प्रसिद्ध हुआ, जो लोगों के घर छोड़ने, प्रवासी होने की समस्या को बयान करता था, जिसमें रोटी कमाने के लिए पुरुष बाहर जाने, लंबे समय तक घर से दूर रहने के कारण पराई स्त्री के मोह में पड़ने और घर में अकेली रह गई उसकी पत्नी की पीड़ा को बखूबी दर्शाया गया था। उनके नाटक गंगा स्नान में बूढ़ी माँ के साथ परिवार के गंगा स्नान के लिए जाने का विवरण है, जिसमें परिवार द्वारा उपेक्षित बूढ़ी माँ के माध्यम से बुजुर्गों की जो समाज में उपेक्षा होती है, इसके इस विषय को उन्होंने नाटक में दर्शाया था। बेटी वियोग बेटी बेचवा नाटक में उन्होंने बेटी के जन्म को अपशकुन मानने वाली कुरीति पर प्रहार किया था। नाटक में बूढ़े अमीरों द्वारा दौलत के बल पर गरीब छोटी लड़कियों को खरीदने और बेमेल विवाह का भी उन्होंने वर्णन किया था। अमीरों की बेटियों की विवाह उनके मन के खिलाफ तब किया जाता था, जबकि गरीब लोग पैसों के खातिर अपनी बेटी को बेच देते थे। इस नाटक का ऐसा प्रभाव हुआ कि कई जगह शो के दौरान लोगों ने रोते हुए कस्में खाई कि ना वो बेटी को बेचेंगे, ना ही अधिक उम्र के पुरुषों से उनका विवाह करेंगे। विधवा विलाप नाटक में समाज में विधवाओं के प्रति जो परिवार वालों का उपेक्षापूर्ण व्यवहार था, धन संपत्ति और जायदाद में उन्हें हिस्सा न देने की जो एक षड्यंत्र थी, उसको दर्शाया गया था। पति की मृत्यु के बाद समाज द्वारा विधवाओं को शापित माना जाने लगता था, उन्हें आजीवन किसी के अधीन और इन पर आश्रित होकर जीने के लिए मजबूर कर दिया जाता था। इस पीड़ा को दर्शाते हुए इस नाटक का भी समाज पर बेहद सकारात्मक प्रभाव पड़ा था। ऐसे स्टार हमारे भोजपुरी ने हमको दिया है जो युगों तक याद किए जाएंगे और हमेशा यही असली सुपरस्टार बन के रहेंगे। बाकी आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।